नमस्कार दोस्तों, आपका होस्ट एंड दोस्त पवन कुमार गुप्ता आज हेल्थ वर्कर होने के नाते आप सभी का स्वागत करते हैं हम GUPTA हेल्थ FOUNDATION में, जिसके तहत आपको स्वास्थ्य संबंधी जानकारियाँ आपके बीच में उपलब्ध कराई जाती है और बताई जाती है कि क्या सही क्या गलत है। जानकारियाँ सही हो या गलत हो, आप उस जानकारियों को ग्रहण करें, उसके बाद अपने लाइफ के अकॉर्डिंग उसको सेटलाइज कीजिए और सही जानकारी को आप सुनिश्चित करें, ताकि आप तभी आप उस जानकारी को सुनिश्चित कर पाएंगे कि जानकारियाँ आपसे रिलेटेड हो या फिर आपके शरीर से जानकारियाँ वह रिलेट करती हो। देखिए दोस्तों, आज आपके बीच में जो जानकारी बताने जा रहे हैं वह जानकारी बहुत ही गंभीर समस्या को उत्पन्न दे रही है। आजकल के दौर में जो जानकारियाँ है आजकल का, यह बहुत ही लत है, जो यह बहुत ही ख़राब लत है और इसकी जानकारियाँ जो है आजकल के हमारे ये नए युवा पीढ़ी में तो है, है ही, लेकिन इससे छोटे-छोटे बच्चों को भी जो कि fourth class, fifth class, six class से ही इस चीज़ को अपना ले, अपनाने लग रहे हैं और उनकी जो है माइंड पे बहुत इफ़ेक्ट पड़ता है। तो चलिए जानकारी आपके बीच में आज जाहिर करना चाहेंगे, आज बताना चाहेंगे, आज दिखाना चाहेंगे। आज जानकारी आप हमसे लेकर आप अपने आप को एक अच्छे लेवल पे अपने आप को सेट पर कर पाएंगे, क्या सही है क्या गलत, यह तो जा, आप जान ही जाएंगे। तो चलिए आज आपके बीच में जानकारी देने जा रहे हैं कि क्या पोर्न वीडियो देखना सही है या गलत है। जी हाँ, क्या पोर्न वीडियो देखना सही है या गलत है, आज आपके बीच में जानकारी देंगे। तो चलिए दोस्तों, आज आपके बीच में हम जानकारी देना चाहेंगे कि ज़्यादा पोर्न वीडियो देखने से, जी हाँ, ज़्यादा पोर्न वीडियो देखने से ब्रेन का आकार जो है वह छोटा होने लगता है और लड़के स्तंभ एंड स्वप्न दोष यानी इलेक्ट्रिक डिफ्यूज़न की समस्या से जूझने लगते हैं। एडल्ट वीडियो के लत के कारण लोग शारीरिक संबंध नहीं बना पाते हैं। देखिए दोस्तों, यह जानकारी इसलिए दिया जा रहा है ताकि बहुत सारे प्रॉब्लम जो है आपके लाइफ में आगे चलकर आ जाती है। जैसे में कि देखिए, किसी छोटे ही अवस्था से आप इस लत को अगर पकड़े हुए रहेंगे तो आगे चल के जो है आपकी फैमिली में प्रॉब्लम हो सकती है, आपकी वाइफ को प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर कभी-कभी देखते होंगे कि किसी का बच्चे का ना होना या फिर किसी किसी, ए, किसी व्यक्ति का शारीरिक संबंध बहुत बढ़िया से तौर पर नहीं बना पाना और उससे आपकी जो है वाइफ आपसे रुझान रहती है या फिर आपसे खफा खफा सी रहती है। तो चलिए इस जानकारी को इसलिए आपको बीच में साझा कर रहे हैं कि ज़्यादा पोर्न वीडियो देखने से ब्रेन का आकार जो है वह छोटा होने लगता है। तो देखिए दोस्तों, कम उम्र में इसका देखने का लत से जो होता है हमारा ब्रेन का जो साइज़ जो है वह बढ़ना चाहिए, वह कम ही उम्र में घटने भी लगता है। जबकि यही प्रॉब्लम के कारण जो है कि मेमोरी लॉस की जो समस्या है यह भी यहाँ से उत्पन्न होती है दोस्तों, समझ गए दोस्तों। फिर उसके बाद फिर बात करते हैं कि एक निर्धारित और निश्चित मात्रा में एडल्ट फिल्म और आत्मसुख यानी सेल्फ प्रेशराइज के लिए सही है, लेकिन किसी का अति सेल्फ डिजास्टर बन सकता है। यानी दोस्तों बता देना चाहेंगे कि अगर आप, आप एक युवा हैं तो आपको कभी-कभी डिप्रेशन के झेल झम झामा से तो आप बहुत तो डिप्रेशन होती होगी, तो आप इस वीडियो को देखकर आप यौन सुख को अ, देख पा रहे होंगे, सह पा रहे होंगे, लेकिन अगर इसका ज़्यादा उपयोग करिएगा तो आपको सेल्फ डिजास्टर बना सकता है, सेल्फ प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकता है। और फिर इसके आगे का जानकारी है कि एडल्ट वीडियो के लत के कारण लोग और महत्वपूर्ण कार्यों से उदासीन हो जाते हैं। जी हाँ, एडल्ट वीडियो के लत के कारण जो है वो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो कार्य वो है उसमें आप समय नहीं दे पाइएगा, उदासीन हो जाइएगा और आपका मनोबल जो है वह कमज़ोर हो जाता है और उनकी विचार शक्ति केवल कामिक के इर्द गिर्द घूमती रहती है। यानी आपकी जो विचारधारा है, जो विचार भावनाएँ हैं जो, वह आपको इस इस कदर से इर्द गिर्द घूमती रहेगी, उसी के इर्द गिर्द घूमती रहेगी कि चलो ये देख लेते हैं, वो देख लेते हैं। तो आपको जानकारी और आगे दे दें कि एडल्ट वीडियो की लत भयानक रूप से आपकी ऊर्जा और समय दोनों को नष्ट करता है। जी हाँ, अगर आप एक एडल्ट वीडियो को देखने के पीछे पड़ते हैं तो आपका वहाँ पर समय तो जाता ही जाता है, आपके शरीर का हार्मोनल सिक्रेशन भी वहाँ पर चला जाता है, आपकी ऊर्जा भी चली जाती है, आपका समय भी नष्ट हो जाता है। उसके बाद फिर दोस्तों आपको बता दें कि पोर्न वीडियो देखने के बाद अधिकांश लोग अपना सीमेन नष्ट करते हैं, यानी जो आपका स्पर्म है वह एडल्ट वीडियो देखने के बाद ज़्यादातर लोग जो हैं, अधिकांश लोग हैं, वह सीमेन को नष्ट करते हैं। सीमेन के साथ fructose, amino acid, citric acid, phosphorus, calcium, sodium, zinc, fibrinogen इत्यादि पोषक तत्व और 200 से 300 मिलियन शुक्राणु, जी हाँ, 200 से 300 मिलियन शुक्राणु बाहर निकल जाते हैं और नाली में बह जाते हैं। देखिए दोस्तों, इस बात को फिर से सुनिएगा आप कि पोर्न वीडियो देखने के अधिकांश बाद अधिकांश लोग अपना सीमेन नष्ट करते हैं, अपना स्पर्म नष्ट करते हैं। सीमेन के साथ fructose, amino acid, citric acid, phosphorus, calcium, sodium, zinc, phosphorus इत्यादि पोषक तत्व मिले होते हैं और इससे 200 से 300 मिलियन शुक्राणु बाहर नाले में और नाली में बह जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इस जानकारी को अब ये बताइए दोस्तों कि जब आपका शरीर एक पोर्न वीडियो देखते हैं तो आपका जो सीमेन है वह नष्ट हो गया। अब हमारा शरीर सभी काम धाम को छोड़कर वीर बनाने की प्रक्रिया में ही लगा रहता है। शरीर के बाकी का अंग और ग्रंथियां पोषक तत्व अभाव से जूझती रहती है। यही समस्या को आज बहुत बड़ा ही तौर पर इसको देखा जा रहा है, बड़ा तौर पर यह समस्या को उत्पन्न ले रहा है। ताकि देखिए दोस्तों, होता क्या है कि हमारे बॉडी को बहुत सी पोषक तत्व की ज़रूरत होती है और उसकी पोषक तत्व की कमी जो है जूझती रहती है और जूझने के कारण ही आपके शरीर में रोग उत्पन्न हो जाता है। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रक्रिया को अधिकांश लोग या कर पाते हैं और इस प्रक्रिया से जो एडल्ट वीडियो का लत जो है वह बहुत ही घातक साबित हो सकता है आपके लिए। और आप इस प्रक्रिया को संभल कर, जांच कर, पड़ताल कर, अपने माइंड से अपने आप को सोचिए कि क्या हम सही कर रहे हैं, क्या हम गलत कर रहे हैं। आपने आप से आपको जवाब मिल जाएगा दोस्तों। तो यही जानकारी हम आप लोग के बीच में साझा करना चाहते हैं कि क्या सही है, क्या गलत है, जानिए, परखिए और समझिए। ताकि देखिए दोस्तों, होता क्या है कि अधिकांश लोग के पास बहुत सारी नॉलेज इकट्ठा तो नहीं हो पाती है, लेकिन जो हमारी तरफ से नॉलेज जो आप लोगों को प्रोवाइड किया जा रहा है वह आपके जीवन के एक रहस्यमयी, एक अलग वे में, एक अलग तरीके के साथ, एक अलग मुकाम पर आपको ले जा सकता है। वह सारी समस्या से आप नहीं जूझ सकते हैं जो आजकल के लोग उस समस्या से जूझ रहे हैं, जैसे में बांझपन हो गया या फिर स्त्री के साथ संभोग न करना या फिर उनका जो मनोबल है बहुत कमज़ोर हो जाती है, जिनका बहुत सारा समय नष्ट हो जाता है। यह सब जानकारियाँ जो है आप लोग को उस मुकाम को हासिल करवाएगा, आप उस मुकाम को हासिल कर पाएंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आपको एक कैसा लगा वीडियो? यह लत बहुत ही ख़राब है, यह लत से दूर रहें, अपने बच्चों को भी दूर रखें, अपने दोस्त सगे संबंधी भाई को भी दूर रखें। और यह जानकारी गलत है लेकिन आप इसको सही वे में लें, ताकि देखिए जानकारी गलत हो या सही हो, आपका सेल्फ डिफेंस या फिर आपका हेल्थ रिलेटेड यह जानकारी हम आपके बीच में प्रोवाइड कर रहे थे। तो यह जानकारी आप सही वे में लीजिएगा, इसका उपयोग कीजिएगा और यह जानकारी को जानकर आप अपने सगे संबंधी को यह जानकारी ज़रूर शेयर करें, ज़रूर बताएं, ताकि उनकी समस्या का रुझान मालूम चल सके कि वह बचपन में क्या गलती किए हैं और जवानी में उनको क्या भुगतना पड़ रहा है। तो यह जानकारी अपने दोस्त, अपने रिश्तेदार, अपने सगे संबंधी सभी लोगों को शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।